बुद्ध के कारग्राफ बुद्ध 5 अगस्त 2024 को सुबह 9 बच कर 44 मिनट पर सिंग राशी में वक्री गति शुरू करने वाले हैं बुद्ध का सिंग राशी में वक्री होना हमारी 12 राशी पर किस प्रकार की प्रभाव डालेगा और इन्हें इस समाय वद्ध में किन-किन छेत्रों में सावधानी भरतनी चाहिए इन सब विशयों पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे आज हम 12 राशीों में से मेज ब्रिस और मिथुन राशी की चर्चा करेंगे तो यहाँ सब जानने के लिए आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहे हैं और जो नई वीवर्च चैनल पर है चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल नोटिपिकेशन भी आउन कर लीजिए जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिपिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें तो चलिए शुरुवात करते हैं और बात करते हैं मेश राशी मेश राशी के लिए बुद तीसरे और छटे भाव के स्वामी होते हैं इस वक्री अवस्ता के दोरान शिक्षा संतान और प्रेम जीवन के पंचम भाव पर बुद वक्री गती शुरू करेंगे बुद के शिंग राशी में वक्री होने के दोरान आप कोई बड़े निर्नय न ले क्यूंकि उनमें आपको परेशानिया देखने को मिल सकती है साथ ही यह गोचर आपको भविश्य के लिए चिंतित कर सकता है करियर मोर्चे की बात करें तो इस समय अवदी के दोरान आपको अपने कारी में बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है साथ में आपको इस दोरान खुशी की कमी महसूस होगी बरिष्टू से भी मानिता कम मिल पाएगी ब्यावशाइक द्रिष्टिकोन से आप जो भी ब्यावशाइक निर्णाई लेंगे वहाँ आपके जीवन में अच्छे परिणाम लेकर आ सकते हैं बित्ती मोर्चे पर आपको आपके अनुशार धन प्राप्त नहीं हो पाएगा और भागी के साथ की कमी भी महसूस होगी आर्थिक मोर्चे की बात करें तो धन प्राप्ति के लिहाद से यहाँ समय ज़्यादा अनुकूल नहीं लग रहा है रिष्टू में प्रियजनू के साथ और जीवन साती के साथ भी कुछ मन मुटाव की इस्तित्या बन सकती है स्वास्त के लिहाद से गर्मी से संबंदित समश्या और एलर्जी इस समय वदि में आपको परिसान कर सकती है इस वक्री अवस्ता को सुप करने के लिए बुद के भीजमंत्रू का नित्ति 108 बार जाप करें बात करते हैं ब्रिषब राशी के लिए बुद दूसरे और पंचमभाव के स्वामी होते हैं इस वक्री गति के दोरान माता और सुप के चतुर्थ भाव पर बुद वक्री गति शुरू करेंगे बुद के इस वक्री गति के दोरान आपको पारिवारिक समश्याओं और सुख सुईधाओं के हानी उठानी पड़ सकती है इसके अलावा बूत के सिंग राश में वक्री होने के दौरान आपके जीवन में खर्चू में भी बड़ोत्री देखी जाएगी करियर मोर्चे पर आपको काम में घरेलू समश्याओं का सामना करना पड़ेगा साथ ही बरिष्टू के साथ सामन जश्य भी कम रहने वाला है जिसके कारण गलतिया होनी की संभावनाय बन रही है इसलिए इस छेत्र में भी आपको विशेश रूप से ध्यान देना है ब्यावशाइक मोर्चे पर यहाँ वक्त्री अवस्ता आपके लिए मिली जुली रहेगी क्यूंकि इस समय वदी में कभी आपको लाप तो कभी हानी उठानी पड़ेगी आर्थिक तोर पर आपके खर्च जादा रहेंगे यहाँ आपके लिए परेशानी का विशाई बन शकता है इसलिए बजट बना कर चले और धन बचत करने की कोशिस करे रिस्ते में जीवन साथी के साथ बहस या गलतियां होने की संबावनाएं बन रही है जिसके कारण रिस्ते में दरार बन सकती है इसलिए आपको सामंजची बैठानी की कोशिस करनी होगी स्वास्त के लिहाब से बुखार और ऐलर्जी की समझे आपको परिसान कर सकती है इस गोचरकाल को सुप करने के लिए हरी चीजों का बुधवार के दिन दान करे बात करते हैं मिथुन रासी मिथुन रासी के लिए बुध पहले और चतुर्थ भाव के स्वामी होते हैं इस गोचरकाल की आवदी में बुध आपके छोटे भाई बहन पराकरम के तिर्ती भाव पर वक्री गती शुरू करेंगे बुध का शिंगराश में वक्री होना आपको अपने प्रियासों में विकास देगा परिवार में भी खुशें आएंगी करियर मोर्चे पर आपको ओन साइट नए आउसर और उसी के संबन्द में यात्रा करने का मौका मिल सकता है इस समयवद में आप अपने परिवार के साथ यात्रा पर जा सकते हैं ब्यावशाइक मोर्चे पर भी आपके लिए मुनाफे की इस्तिति बनेगी ऐसी संबावनाय इस समयवद में आपके जीवन में ज़्यादा रहेंगी आर्थिक चेत्र में आप अच्छी कमाई के साथ अच्छी बचत भी करपाएंगे धन्द प्राप्ति के संबंद में भी यात्रायें आपके जीवन में हो सकती हैं जीवन साथी के साथ आप सुखत पनू का अननद लेंगे स्वास्त के तोर पर भी यह वक्री अवस्ता आपके लिए अनकूल साबित होगी हलाकि इस समयवद में थोड़ी असुरक्षा की भावना आप महसूस कर सकते हैं इस वक्री अवस्ता को सुप करने के लिए बुधवार के दिन हरे वस्तु को धारण करें तो यह था बुध का सिंग राश में वक्री होना जिससे मेज, ब्रिस और मिथुन राशी इस प्रकार प्रभावित होने जा रही है उमीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी जो भी दर्सक चैनल पने हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजे साथी साथ बेल नोटिफिकेशन भी आउन कर लीजी जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहने पहुंचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद